क्या ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है और ये स्टॉक नीचे आ रहा है, इसके कारण आप यहाँ पर चिंतित हैं कि आपको क्या करना चाहिए? देखिए सर, हर वो स्टॉक नीचे आ सकता है, चाहे वो एम आर एफ ही क्यों ना हो। हर वो स्टॉक नीचे आएगा, चाहे वो एम आर एफ ही क्यों ना हो। मैंने यहाँ पर एम आर एफ का नाम इसलिए लिया कि अगर आप प्राइस के हिसाब से देखें तो सबसे बड़ा यहाँ पर प्राइस के हिसाब से स्टॉक है। तो सर ये तो H D F C A M C है, इसका प्राइस कितना है सर? तीन हज़ार के आसपास। तो क्या इसमें गिरावट संभव नहीं है? सर रिलायंस भी गिरा था, वापस से बाउंस बैक करके दिखा दिया। H D F C bank भी गिरा था, वापस से बाउंस बैक करके दिखा दिया। एल एन टी भी गिरा था, वापस से बाउंस बैक करके दिखा दिया। और आज आपके मन में सवाल उठ रहा है, ये गिर रहा है, क्या ये उठेगा नहीं, क्या ये भागेगा नहीं? ये सारा कुछ जो आपके मन में ये डाउट्स हैं, इनको मैं क्लियर करने जा रहा हूँ। और सर छोटा सा एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, बाद में भूल जाएंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी इस चैनल के ऊपर कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले आप तक ही पहुँचे। तो सर बिना समय जाया किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सर दो हज़ार नौ सौ चौवन रुपये का भाव H D F C A M C stock के बारे में नहीं जानते, ऐसा शायद ही कोई होगा जो इस कंपनी के बारे में नहीं जानता कि ये कंपनी कामकाज क्या करती है। फिर भी जो लोग नहीं जानते उनको बताना चाहूँगा सर, इंडिया के अंदर म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री करके एक इंडस्ट्री हुआ करती है, मतलब अभी भी है, हुआ करती है नहीं है। तो सर उस इंडस्ट्रीज़ का अगर आप देखें तो बादशाह है ये H D F C A M C, उस इंडस्ट्री का बादशाह है H D F C A M C. हाँ, उससे अगर आप देखें यू एम में हो सकता है कोई और कंपनी यहाँ पर इससे ज़्यादा जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो मैनेज करती होगी, लेकिन सर बादशाह यानी कि आप अगर इनके म्यूचुअल फंड के थ्रू जाएंगे तो सर मैं डेफिनेटली आपको ये कह पाऊँगा कि हर वो ऑप्शन म्यूचुअल फंड का हर वो स्कीम आपको यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा, ज़्यादा चांस है यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और रही बात H D F C A M C stock की, तो सर दो हज़ार नौ सौ चौवन पचपन रुपये का भाव, क्या ये भाव अच्छा है निवेश करने के लिए? और जो लोग यहाँ पर ऊंचे भाव पे लिए हुए हैं और सोच रहे हैं कि मुझको स्टॉक को बेच के निकल जाना चाहिए, तो आपको मैं बता देना चाहूँगा सर, आपके पास फॉर एग्जांपल आपका जो घर है, आपका जो घर है उस घर को मतलब अगर उसमें कभी आ, मतलब समझ लीजिए कि कभी दरवाज़ा काम कर नहीं कर रहा है, दरवाज़ा पे कोई प्रॉब्लम आ चुकी है, या फिर आपके घर का कोई लाइट या बल्ब जो भी कह लीजिए सर वो जल नहीं रहा है, या आपके घर के सामने से जो मतलब यहाँ पर अब बिजली का तार है सर, वो तार मतलब उसमें अब जो कुछ दिनों के लिए यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है वो बंद हो चुका है, ऐसा सारा कुछ होता है, तो क्या आप अपना घर जो है उसको आप बेच देते हैं या अपना घर जो है वो चेंज कर लेते हैं या आपका आपका घर जो है सर उसको छोड़ देते हैं? नहीं छोड़ते। तो सर बात करें, ये वो कंपनी है जो आपके घर के साथ मैंने यहाँ पर कंपेयर करके बताया सर। बहुत ज़्यादा जज्बाती नहीं हो रहा हूँ, आपको गुमराह भी करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ सर। एग्जाम्पल के लिए ताकि आपके समझ में अच्छी तरह से आए, ऐसा एग्जाम्पल लेकर आपको समझ रहा हूँ, समझा रहा हूँ। तो सर ये आपके पोर्टफोलियो का घर है सर, मान लीजिए कि आपके पोर्टफोलियो का घर है और बल्ब नहीं जल रही, दरवाज़ा ठीक से लॉक नहीं हो रहा और बिजली नहीं आ रही है, पानी के नल से ज यहाँ पर बात करें तो पानी नहीं आ रहा है नलके से, तो सर आप क्या करते हैं? आप उनको ठीक करवाते हैं, आप उनको ठीक करवाते हैं। उसके लिए क्या करता, क्या मतलब क्या कुछ लगता है सर? थोड़ा बहुत पैसा लगता है। और इसी प्रकार से आपने एक बार इस स्टॉक में निवेश शुरू कर दिया एसआईपी मोड में, तो जब स्टॉक नीचे आ रहा है तो समझ लीजिए पानी नहीं आ रहा है, या फिर बात करें दरवाज़ा ठीक से नहीं लग रहा है, या फिर बल्ब नहीं जल रहा है, तो आपको क्या करना होगा सर? थोड़ा खर्च करके इसमें बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपनानी होगी सर। क्योंकि बात करें यहाँ पर तो सर ये स्टॉक दस हज़ार का नहीं होगा, ये कोई नहीं बोल सकता सर। ये स्टॉक दस हज़ार का नहीं होगा, कोई नहीं बोल सकता। लेकिन अगर जब हो जाएगा, आपके पोर्टफोलियो में नहीं रहा, तब आप उस ज़माने में आप सोचेंगे कि मैंने एक ज़माना हुआ करता था जब ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में भी था, लेकिन मैं यहाँ पर खुद को रोक नहीं पाया स्टॉक को बेचने के लिए और मैंने बेच दिया। आज देखो स्टॉक कहाँ का कहाँ रह गया। तो सर देखिए स्टॉक के क्वालिटी के हिसाब से देखिए तो सर लंबे अवधि के लिए इससे अच्छा स्टॉक आपको आ, इस सेगमेंट में शायद ही कहीं पर मिले सर। ये आ, इस बिजनेस की बात कर रहा हूँ सर, एएमसी बिजनेस की, तो सर शायद ही कोई मिले। हाँ, नैम इंडिया डेफिनेटली अच्छा स्टॉक है, लेकिन सर क्वालिटी वाइज अगर आप मेरे से पूछे, आप दोनों में से आप कौन सा लेना चाहेंगे, अगर सब मेरे से पूछे तो सर मेरी पहली पसंद जो है सर वो H D F C A M C होगी सर। और एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा सर, मेरे निजी पोर्टफोलियो के अंदर H D F C A M C और निप्पॉन इंडिया दोनों का स्टॉक ही है सर, और मैं लंबे अवधि के नज़रिए से ही इसमें इन्वेस्टेड बना रहूँगा। और आपको भी मैं यही मतलब आ, मेरे से पूछे तो अगर आप मेरे से सलाह लेना चाहेंगे कि सर क्या करना चाहिए, तो सर देखिए थोड़ा बहुत खर्च कर खर्च करके यहाँ पर सर एक दो स्टॉक लेने की कोशिश कीजिए, लेने की ही चेष्टा रखिए यहाँ पर। और जब जब नीचे आता है सर इसमें खरीदारी करने के बारे में ही सोचे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आपको लंबे अवधि के लिए रहना होगा, अदरवाइज आपको बहुत ज़्यादा परेशानी आ सकती है। शॉर्ट टर्म के लिए जो लोग यहाँ पर निवेश करना चाहते हैं उनको मैं साफ-साफ कहना चाहूँगा, यहाँ से आपको शॉर्ट टर्म में हो सकता है कोई भी पैसा ना मिले, हो सकता है आपको शॉर्ट टर्म में लॉस बुक करके निकल जाना पड़े। तो जो पैसा आप लंबे अवधि के लिए लगा सकते हैं वही पैसा आप यहाँ पर निवेश कीजिए, अदरवाइज आपको मैं कहना चाहूँगा और स्टॉक ट्राई कीजिए। शॉर्ट टर्म के लिए ये स्टॉक नहीं है सर। देखिए जो कंपनी जितनी अच्छी क्वालिटी वाइज होंगी वो लॉन्ग टर्म के लिए उतनी ही अच्छी होंगी। क्वालिटी वाइज कैसा है सर वो भी आपको बताऊंगा, और लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा इस स्टॉक के साथ दिक्कत क्या चल रही है, सेंटीमेंट क्यों खराब हो रही है, ये भी आपको बताऊंगा। तो सर यहाँ पर देखिए तो सर पाँच दिन में स्टॉक लगभग साढ़े सात परसेंट गिर चुका है। पाँच दिन में साढ़े सात परसेंट गिर जाना सर कोई छोटी मोटी बात नहीं होती, तो सर बहुत ज़्यादा गिर चुका है ये मैं मान लेता हूँ, ठीक है सर।
उसके बाद अगर आप देखें, अगर आप इसका जो लिस्टिंग प्राइस के आसपास की बात करें तो सत्रह सौ पचास रुपये के आसपास से ये लिस्ट हुआ था 2018 को, और आज आपको उससे डबल के आसपास ही मिल रहा है। और जो बहुत से लोग सोच रहे हैं, ये सोच में भी बहुत से लोग बैठे हैं सर कि ये स्टॉक अपने लिस्टिंग प्राइस से नीचे आएगा जब तब मैं लूँगा। तो सर आपके यहाँ पर इंफॉर्मेशन के लिए बता दूँ सर, मुझको नहीं लगता, देखिए सर पर्सनली मैं शुभजीत सिंह महापात्र, मैं यहाँ पर आपको बोल रहा हूँ कि सर मुझको नहीं लगता कि ये स्टॉक आपको वापस लिस्टिंग प्राइस के आसपास मिलेगा। हाँ, इस, इस साल तो 2021 में कम से कम ये तो आप अंदाज़ा लगाकर चलिए कि नहीं मिलेगा। हाँ, वापस अगर कभी कोई क्रैश वगैरह आता है तब हो सकता है, वो अलग बात है सर, लेकिन अभी के प्राइस से लेकर आज से लेकर अगर आप देखें तो सर मुझको नहीं लगता ये स्टॉक आपको 1700 के आसपास कभी मिलेगा। तो अगर आपको इसको लेना है तो 2000 के ऊपर ही लेना होगा, 2500 के ऊपर ही लेना होगा। और पैसा अगर बनाना चाहते हैं आप सर, देखिए ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, पैसा अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप अपने आप को ये पूछिए, सवाल कीजिए कि आप बुल साइड में रहना चाहते हैं या बेयरिश साइड में रहना चाहते हैं। अगर आप बुल साइड में रहना चाहेंगे तो सर कोई भी स्टॉक आपको यहाँ पर मतलब लगेगा कि मतलब अच्छी कंपनी की लंब-, लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक तो आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। लेकिन अगर आप मतलब बेयरिश टाइप के इन्वेस्टर होंगे तो सर आपको ये लगेगा कि ये स्टॉक गिर जाएगा, ये स्टॉक गिर जाएगा। पहले अपनी जो मेंटलिटी है सर, देखिए सर यहाँ पर हो सकता है आपको बुरा लग रहा हो, दो तीन यहाँ पर मैं कड़वी बातें आपको कह रहा हूँ सर, अगर मुझसे गलती हो रही है कोई सर, मैं तो फिर मैं हाथ जोड़ के माफ़ी माँगता हूँ सर आपसे, लेकिन सर समझाना ज़रूरी है क्योंकि सर बहुत से लोग यहाँ पर पैनिक करके स्टॉक को बेच रहे हैं। लेकिन कुछ अच्छी चीज़ें, कुछ ब-, बुरी चीज़ें, यहाँ पर दोनों ही चीज़ें मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा, लास्ट में पता चल जाएगा आपको। तो सर देखिए जो आपके मतलब, अ, investment का जो मेंटलिटी है सर, वो आप अपने आप से सवाल कीजिए, क्या मैं शॉर्ट टर्म में पैसा बनाने के लिए मार्केट में आया हूँ या क्या मैं लॉन्ग टर्म में पैसा बनाने के लिए मार्केट में आया हूँ। दोनों में से अगर आपका रिज-, अ, आंसर जो कि हुआ शॉर्ट टर्म में, तो सर आप कोई भी भाव आपको अच्छा लग सकता है, कोई भी भाव आपको खराब लग सकता है। लेकिन अगर आप लंबे अवधि के लिए निवेश के बारे में सोचें, देखिए सर तो, अ, शेयर बाजार का एक उसूल होता है सर, अगर आप, अ, देखिए गौर से देखिए, जिन जिन लोगों ने पैसा बनाया सर लंबे अवधि में ही बनाया है, शॉर्ट टर्म में पैसा बनाया सर, दो तीन आपको गिने चुने लोग मिलेंगे जो सर शॉर्ट टर्म में पैसा बनाया, लेकिन सर ज़्यादातर 95% केसेस में आपको यही देखा जाएगा कि जो पैसा बनाया सर लंबे अवधि में ही बना है, लॉन्ग टर्म में ही बना है। तो आप अपने आप से पूछिए कि आप किस तरफ के इन्वेस्टर हैं, किस तरह के इन्वेस्टर हैं। और गलती सर सबसे ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर ही करता है, पैसा जो खोता है वो रिटेल इन्वेस्टर का ही खोता है। अगर आप यहाँ पर देखें तो सर इनका फाइनेंशियल 2020 दिसंबर क्वार्टर का अगर आप देखें, रेवेन्यू की बात करें, इसमें भी डेफिनेटली ग्रोथ आया है, मामूली सा ही सही लेकिन ग्रोथ आया है। नेट इनकम की बात करें लगभग 5% के आसपास, ईपीएस की बात करें 5% के आसपास, नेट प्रॉफिट मार्जिन 4% के आसपास। तो सर कोई भी पैरामीटर आपको ईयर ऑन ईयर ऐसा नहीं लगेगा कि ये कामकाज ठीक से नहीं कर रहे हैं।
और अगर आप तीन साल का परफॉर्मेंस देखें तो सर रेवेन्यू की बात करें, तीन साल का सी एच आर रेवेन्यू का अगर आप देखें तो इसमें दस परसेंट से ऊपर की यहाँ पर ग्रोथ हुई है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो तीन साल का सी एच आर निकाले तो सर thirty one point nine percent के सी एच आर से ये अपना नेट प्रॉफिट बढ़ा रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो thirty point zero seven percent से ये अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है ग्रो कर रहे हैं। तो सर समझने वाली बात है सर, समझने वाली बात है। अगर आप खुद को अभी समझाएंगे नहीं तो सर बाद में समझ, समझाने के लिए, समझने के लिए वक्त नहीं रहेगा, स्टॉक ऊपर चला जाएगा और ऊपर के भाव पे लेना होगा। बजाज फाइनेंस सर बात करें तो सर मैंने आपको चीख कर चिल्ला कर बोला था कि सर जब जो दो हज़ार के नीचे आया था कि स्टॉक को लीजिए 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 लीजिए, मैंने आपसे मतलब हाथ भी जोड़ा था कि इसको लीजिए, लेकिन आप लोगों ने अगर लिया होता तो सर आज आप कहाँ से कहाँ आपका पैसा बन जाता। ये स्टॉक को भी मैं आज उसी अंदाज से आपको बोलने की कोशिश कर रहा हूँ सर, ये स्टॉक लेने वाला स्टॉक है सर, इसको रखने वाला स्टॉक है, ये पोर्टफोलियो में होना चाहिए। अगर आप इसको नहीं रखेंगे तो बाद में खुद को कोसेंगे कि मैंने क्यों उस दिन स्टॉक को बेचा या फिर मैंने क्यों उस दिन स्टॉक को नहीं लिया। जो लोगों ने क्वालिटी देखकर समझकर इसमें निवेश किया है सर, उन भाइयों को, उन बुजुर्गों को, उन सभी दोस्तों को मैं यही कहना चाहूँगा सर आपने अच्छी कंपनी में निवेश किया है, मैडम आपने अच्छी कंपनी में निवेश किया है, इस निवेश को आप होल्ड कीजिए, आपको अच्छा खासा पैसा यहाँ पर, अ, जो बनने की संभावना है मुझको पूरी तरह से दिख रही है। लेकिन सर वक्त थोड़ा ज़्यादा लग सकता है मैडम, तो हो सकता है यहाँ पर आपको पाँच साल भी वेट करना पड़े, लेकिन अगर आप पाँच साल वेट करेंगे तो पाँच साल का पूरा जो पैसा है सर विथ सी ए जी आर आपको ये मिल जाएगा सर, मुझको जो लगता है सर। बाकी ये मेरी पर्सनल ओपिनियन सर, आपको इसके ऊपर बेस करके कोई भी डिसीजन नहीं लेना है सर। आप अपने वित्तीय सलाहकार की राय लीजिए, अपना रिसर्च कीजिए, क्योंकि सर मैं बहुत ही छोटा आदमी हूँ, यहाँ पर आपको बोलने वाला कोई नहीं होता कि आप ये कीजिए वो कीजिए। और आपको मैं झूठ भी नहीं बोलना चाहूँगा कि ये पोर्टफो-, अ, मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है ये वो सारा कुछ। हाँ, बा-, हो सकता है बाद में अगर स्टॉक का भाव बढ़ता है तो मैं हो सकता है यहाँ पर से एग्जिट कर सकता हूँ, लेकिन उसके लिए सर इसको बहुत ज़्यादा बढ़ना होगा, या सर डबल नहीं हुआ तो सर मैं कम से कम ये, ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि कम से कम डबल हुआ तो ही मैं यहाँ पर से एग्जिट करूँगा, वरना सर यहाँ पर मैं बने रहूँगा और एस I B mode में बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अपना कर खरीदता जाऊँगा। और उसके बाद जो अच्छी चीज़ें बुरी चीज़ें दोनों ही बताऊंगा सर, बोलना था। Promoter have decreased holding from 73.93 to 73.92। तो सर प्रमोटर्स ने जो कि है, इसका जो प्रमोटर है एच डी एफ सी, अ, जो लिमिटेड है, H D F C bank वगैरह सारा कुछ बहुत से प्रमोटर्स हैं इनका, तो उन्होंने अगर आप देखें 0.01% की जो होल्डिंग है वो कम की है सर। ये मार्केट को बुरा लगा हो सकता है कि इन्होंने क्यों ऐसा किया, वो किया, ये किया। Mutual fund have decrease holding from one point four one percent to one point one three percent in December quarter. Mutual funds ने भी यहाँ पर पैसा जो है निकाला है, तो सर ये भी एक मार्केट को हो सकता है बुरा लगा। Number of mutual fund scheme decrease from 24 to 22, तो दो म्यूचुअल फंड्स ने एग्जिट मार दिया है। तो सर कौन से म्यूचुअल फंड है आप गूगल कीजिए, हो सकता है आपको पता भी चल जाए। अगर पता चला तो कमेंट कीजिए सर, मुझको भी जानने का उत्सुकता है कि कौन से म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर से एग्जिट किया है, ये जानना, अ, मैं भी चाहता हूँ। तो अगर आपको पता है तो सर कमेंट कीजिए ज़रूर से, ऐसा नहीं कि भाई को सब कुछ पता है सर, थोड़ा बहुत कमेंट करके आप भी बता दिया कीजिए। अ, नॉलेज हर कहीं से मिलती है सर, तो नॉलेज बांटना, नॉलेज लेना, ये चलता रहना चाहिए सर। और F I's, F P Is have increase holding from eight point seven nine to nine point one one percent in December quarter. तो फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अपना जो हिस्सेदारी है वो यहाँ पर बढ़ाई है। नंबर ऑफ फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें, एफ पी Is investor की बात करें, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर ये, तो उन्होंने अगर आप देखिए चार सौ बारानवे से लेकर 502 हुआ है दिसंबर 2020 के क्वार्टर में। Institutional investor have increase holding from 10.54% to 14.74 seven three percent in December 2020 quarter. तो अच्छी चीज़ें बुरी चीज़ें दोनों ही देखने को मिलेगा सर। म्यूचुअल फंड ने बेचा, प्रमोटर्स ने बेचा, लेकिन फॉरेन इन्वेस्टर ने दबा कर खरीदारी की है सर। तो ये आपको समझना चाहिए कि क्या कुछ हो रहा है। मार्केट हो सकता है यहाँ पर इस बात से थोड़ा नाराज़ हुआ है, थोड़ा गिर रहा है स्टॉक अगर आप देखें, लेकिन सर इस अगर आप लंबे अवधि के बारे में सोच रहे हैं तो सर ये तो चलता ही रहेगा। आ, कोई यहाँ पर कम करेगा कोई बढ़ाएगा, ये तो चलता ही जाएगा। लेकिन सर आपको डटे रहना है, बेचना नहीं है, बने रहना है, लंबे अवधि में पैसा बनेगा, ज्यादा कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। चलिए आते हैं निफ्टी के ऊपर। निफ्टी, बहुत से लोग सोच रहे हैं कि सर यहाँ पर से निफ्टी क्या कुछ हो सकता है, तो सर थोड़ा बहुत यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ, हो सकता है मैं गलत भी हो जाऊँ, लेकिन सर मैं जो सोच रहा हूँ आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ, ताकि मैं जो सोच रहा हूँ ये पता तो चले, आप उसके ऊपर हो सकता है कोई मॉडिफिकेशन करके आप अपने सोच को थोड़ा बहुत बदलाव भी करें। लेकिन सर मुझको जो लगता है निफ्टी एक बार चौदह हज़ार तक आ सकता है, चौदह हज़ार से एक साइकोलॉजिकल लेवल की बात कर रहा हूँ सर, एक बार आ सकता है। और बजट से पहले सर देखिए, अगर बजट के बाद मार्केट को बढ़ना है तो सर, और अगर बजट के दिन भी मार्केट को बढ़ना है तो सर जैसा मुझको थोड़ा बहुत सा छोटा दिमाग जितना कुछ पता चलता है, जित-, मतलब जितना कुछ, अ, अ, समझ में आता है सर बताने की कोशिश करता हूँ सर। पिछली म-, अ, बार अगर आप देखिए 2020 का यहाँ पर फर-, फरवरी के महीने में जो बजट यहाँ पर अनाउंस हुआ था सर, उसमें देखिए तो मार्केट सर एक दिन में बहुत ज़्यादा गिरा था। हो सकता है वो स्टोरी यहाँ पर इस बार जो कि है थोड़ा बदल जाए सर। अगर यहाँ पर इस, अ, बजट के दिन मार्केट को बढ़ना है तो हो सकता है उससे पहले थोड़ा बहुत हल्का हो रहा है बजट, अ, बाजार, और हो सकता है बजट के दिन आपको अच्छा खासा तेज़ी भी देखने को मिले। और लोग डर भी रहे हैं कि बजट से पहले उस बार तो मार्केट गिरा था, इस बार क्या होगा पता नहीं, तो थोड़ा बहुत लोग डर के चलते प्रॉफिट बुकिंग भी कर रहे हैं। लेकिन सर उस दिन का बजट अगर आपको याद है तो सर उस दिन के बजट से लेकर आज तक पोर्टफोलियो कहाँ से कहाँ पहुंचा सर आप खुद से सवाल कीजिए। और इस बार भी बजट अगर यहाँ पर बजट के दिन अगर मार्केट गिरता है, बजट से पहले मार्केट गिरता है तो सर एक साल का वक्त देना सर, मुझको जो जितना समझ में आता है सर, मार्केट खुद को संभालने के लिए उसको जो कुछ करना है सर वो कर लेता है अपने आप ही। तो सर आपको बहुत ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है सर। देखिए, हम और आप छोटे इन्वेस्टर हैं, रिटेल इन्वेस्टर हैं, हमको मार्केट का जो यहाँ पर बोलते हैं ना सर, मार्केट की चाबी तो सर वो हमारे हाथ में नहीं है। वो अगर आप देखिए बहुत से लोगों के इकट्ठा हाथों में है सर। तो सभी को अगर मतलब सभी की सोच जो है सर वो अगर एक हुई तो ही मार्केट एक तरफा रैली करता है। सभी की सोच हर वक्त एक नहीं होती है सर। तो इसीलिए अगर आप देखिए मार्केट कभी नीचे जाता है, कभी ऊपर जाता है, लेकिन सर अल्टीमेटली जैसा कि आपको मैंने बोला था, ये मतलब ये बहुत ही एक महान इंसान की एक बात है सर कि अल्टीमेटली इंसान हो या निफ्टी, जाना तो उसको ऊपर ही है सर। और अनिल साहब का ये जो बात है, ये मैं हमेशा अपने आप को समझाता हूँ जब भी मार्केट नीचे आता है सर, ये बात मैं अपने आप को समझा कर तसल्ली देता हूँ, खुद को स्ट्रांग बनाता हूँ कि अल्टीमेटली उसको जाना ऊपर ही है। तो सर आपकी ये बात दिल तक छू गई है सर, और मैं आ, मतलब हर लोगों को ये बताने की कोशिश करता हूँ सर, अल्टीमेटली मार्केट को ऊपर ही जाना है। तो सर डरिए मत, घबराइए मत, डटे रहिए, मार्केट आपको मायूस नहीं करेगा। लेकिन अगर आप आज मार्केट को मायूस करेंगे, बेच कर निकल जाएंगे, तो सर पैसा नहीं बनेगा। ये तो आप लिख लीजिए। बाकी ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, आप इसके ऊपर अपना रिसर्च ऐड कीजिए, अपने वित्त सलाहकार की राय लीजिए, उसके बाद ही कोई भी डिसीजन लीजिए। और HDFC AMC के स्टॉक के ऊपर भी क्या करना है उसके बाद ही डिसीजन लीजिए। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताइए, और नेक्स्ट कौन से स्टॉक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं वो भी कमेंट कीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कीजिए, जुड़े रहिए नो अबाउट investment चैनल के साथ। Thank you, जय हिंद।